ये ex-servicemen rally हमेशा इसलिए आयोचित की जाती है कि इसमें जो फोजी सेना से सेवा निर्वित हो चुके हैं उनको उनकी कई तरहां की मुश्कलाते उनको अपेश आती हैं गिर्वैंसिस होते हैं उनकी डाकुमेंटेशन नहीं हो पाती है साही धंसे जिसकी वज़ा से जो फाइदे होते हैं एक सर्विसमेन को मिलने वाले वो उनको नहीं मिल पाते हैं तो इस तरहां की जो वैलिस उसका मकसद नहीं होता है एक तो जो उपलबदियां है जो हाल ही के दिनों में जो उनके लिए फैसिल्टी से जो सेटल्ड गॉर्मंट की तरफ से जिनकी goeshtना की गई है या उसके साथ साथ जो भी उनके लिए वाया के लिए जो भी वेलिफयर स्टीम से एकसर्विस्मेंन लीग बनाती है उसको उनके सामने रखना होता है पेश करना होता है और यह जो एक्सर्विसमेन रैली है इसमें Northern Command के जियो सी जो खुद यहाँ पे मौझूद होंगे कुछी देर के बाद लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि किस तरह से यहाँ पे गरिवियंसिस बूत जो ह नहीं दर्ज करवा पाया है तो वो यहाँ पे करवा सकता है यह एक ही जो है प्लेटफॉर्म पे उनको तमाम वो सुवधाएं मौया हो जाएंगी अगर किसी का नाम गलत है या कोई रिस्ट्रेशन में कई दिक्ट आ रही है उसको तो यहाँ पे जो सेना की असिस्टेंस है उसको हल किया जाएगा उसके साथ साथ आप देख सकते हैं मेडिकल केंप लगाया गया है ताकि यदि कोई एक सर्विसमेन है जिसको कोई मेडिकल ही कोई अन्फिट है प्राबलम है तो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है यहाँ पे चेक अप उनका किया जाता है डॉक्टर्स क करेंगे यह एक मौका होता है जब फोज यह बताती है अपने जो फॉर्मर जो फोजी होते हैं एक सर्विसमेन होते हैं कि फोज हमेशा उनके साथ है और कभी उनको कोई दिक्कत आती है परिशानी आती है तो इस तहां के जो एक सर्विसमेन वैलिस हैं वो आयोजित की जाती हैं ताकि उनका अजाला किया जा सके जो भी उनको दिखते आने वाली है उनके वेलफेर के लिए जो काम काज किये जा रहे हैं उनके बार में बताया जाता है तो आप देश सकते हैं तमाम सीनियर आफसर एक सर्विसमेन और उसके साथ साथ खुद जो नौर्धर कमांडर के कमा जित के जाता है क्योंकि कई दफ़ा ये कहा जाता है एक सर्विसमें की तरफ से कि उनको कई ऐसी स्कीम्स हैं ऐसी वेल्फिर स्कीम्स हैं जिनकी मालूमात हासल नहीं हो पाती है तो वही मालूमात उनको देने के लिए जो है ये तमाम राज़न एक सर्विसमें के साथ एक से कनेक्ट कर पाते हैं राजन अतमांतर तफसलात के लिए बेहर शुक्राइब